किसान भाईयो नमस्कार स्वागत आप सपीका आपके अपनी लोग परी यूटूब चैनल में किसान भाईयो आज की इस वीडियो में आपसे बात करने वाले हैं प्याज के भाव में बड़ोतरी देखने को मिलेगी या नहीं मिलेगी या पिछले रेट पर ही हमारी प्याज की फसल बिकने वाली है किसान भाईयो वैसे तो आपको बता दे इस वर्स प्याज की खेती पिछले वर्स से ज़्यादा देखने को मिली है लेकिन जलेबी रोक के कारण हमारी प्याज की फसल पूरी तरह से नश्ट हो चुकी है आपको बता दें लगबग 50% फसल नश्ट हो चुकी है किसान भाईयों को नुकसान का सामना करना पड़ रहा है तो किसान भाईयों आज की इस वीडियो में आपको संपून जानकारी देंगे तो किसान भाईयों आपने अभी तक हमारी यूटूब चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे हमारी आने वाली वीडियो का नोटिपिकेसन आपको मिलता रहे पिछले वर्से अब की बार प्याज की खेती सबसे ज़ादा देखने को मिलती है लेकिन प्याज की खेती में जलेवी रोग पूरी तरे से लग चुका है और हमारे किसान भाईयों की प्याज पूरी तरे से खराब हो चुकी है आपको बता दें कि लगबग 50% प्याज खतम हो चुकी है प्याज खराब होने की वज़े से लगबग प्याज का भाव 50-60 रुपे प्रती किलो का रहेगा क्योंकि आपको बता दें कि हमारी प्याज की सप्लाई विदेशों में होती है और विदेशों में प्याज की मांग सब से ज़्यादा रहती है इसलिए प्याज के भाव में उच्छाल देगने को मिल रहा है किसान भाईयों आपकी जितने भी खेती बची हुई है उसकी देखवाल अच्छी तरह से करें और उसमें इस्प्रे वगेरक हाथ भीज डालते रहें जिससे आपकी फसल अच्छी से अच् और आपको अच्छा सा अच्छा भाव मिल सके किसान भाईयों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज्यादा से ज्यादा करें मिलते हैं अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए जै जवान जै किसान